नमस्कार साथियों, धारा 307 जब मेरे ऊपर लगी किसान आंदोलन के चलते, सोशल मीडिया और ग्राउंड लेवल पर जो आप लोगों ने मेरा साथ दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और कल सोलह तारीख के लाठीचार्ज के चलते हमारे ऊपर ये सब हुआ था, धारा 307 मेरे ऊपर लगी थी और बहुत सारे साथियों के ऊपर लगी थी। तो कल जो किसान साथियों ने एकजुटता दिखाई, जो एकता दिखाई, जो शांति दिखाई, उसके चलते हिसार प्रशासन पर दबाव बना, सरकार पर दबाव बना, शासन और प्रशासन दोनों पर दबाव बना और उस दबाव के चलते प्रशासन ने कहा है कि आने वाली 24 तारीख तक आपके सभी मुकदमे खारिज कर दिए जाएँगे एक कोर्ट के हिसाब से, ताकि आने वाले समय में हमें इन मुकदमों का सामना दोबारा से ना करना पड़े। तो आप सभी का धन्यवाद। मतलब मैं किन शब्दों में करूँ, पूरा विपक्ष मेरे साथ खड़ा था, पूरे किसान साथी मेरे साथ खड़े थे, मेरे भाई सोशल मीडिया के, यूट्यूब के, इंस्टाग्राम के, ट्विटर ट्रेंड आपने चलाया और उस ट्विटर ट्रेंड को आपने टॉप लिस्ट में शामिल किया, तो उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और उम्मीद करूंगी कि इस एक नए सिरे से जैसे दोबारा से ये आंदोलन शुरू हुआ है, सभी साथी इसके अंदर अपनी भागीदारी दिखाएंगे और इस किसान आंदोलन को सफल बनाएंगे, तीनों कानून वापस करवाने में और किसानों के ऊपर जो अत्याचार है उनको कम करवाने में अपनी जो मैं कहूँगी प्रतिभागी प्रतिभागिता आप दिखाएंगे। तो आप सभी साथियों का एक बार फिर से तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ, आभार व्यक्त करती हूँ जो आप लोगों ने, आप लोग इस घड़ी में मेरे साथ खड़े हुए, क्योंकि 307 की वो धारा होती है जो एक मतलब मैं कहूँगी कि एक यदि हरे पेड़ पर वो 307 लिख दिया जाए तो पेड़ सूख जाता है, ऐसी कहावतें हमारे हरियाणा में है। और आप सबको पता है कि जब किसी की हत्या करने की का प्रयास किया जाता है या किसी पर हमला किया जाता है तब ऐसी धाराओं का प्रयोग किया जाता है। लेकिन वो कहते हैं ना, कल किसानी कल भी जीती थी, आज भी जीती है, सरकारें कल भी हारी थी और आज भी हारी हैं। धन्यवाद, thank you very much and जय किसान, जय जवान, जिए किसान, जय किसान सरदारी।